आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं गेहूँ के आटे के बहुत ही खस्ता और टेस्टी से बिस्कुट, जो खाने में तो टेस्टी होंगे ही, लेकिन इनको बनाना भी एकदम आसान है और केवल तीन से चार सामग्री में ये बनकर तैयार हो जाते हैं। और ख़ास बात इनकी ये रहेगी कि इनको हम बिना ओवन के ही कढ़ाई और तवे पे बेक करने वाले हैं। और इसमें आज मैं एक ट्रिक आपको ऐसी बताऊंगी जिससे आपके बिस्किट बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। अक्सर जब हम कढ़ाई या तवे पे बनाते हैं तो बिस्किट थोड़े से सख्त हो जाते हैं, लेकिन ये जो तरीका आप आजमाएंगे, एक ट्रिक बताऊंगी, उस पर आप गौर करना तो आपके बिस्किट जो है बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएं। मैं savita shekhawat, मेरे चैनल पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हम बिस्किट के लिए डो लगाएंगे। तो यहाँ पे हम पहले से तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बोल ले लिया है और इसके अंदर हम डाल रहे हैं आधा कप देसी घी। तो बिस्किट को हम देसी घी में बनाएंगे। अगर आप घी में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसे ऑयल वगैरह में भी बना सकते हो, बटर में बना सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है। ये हमने आधा कप लिया है। अब आधा कप ही हम इसके अंदर डालेंगे शक्कर पाउडर। ये आप देख रहे होंगे, मैं आपको मेजरिंग कप दिखा रही हूँ। ये पिंक वाला आधा कप है और जो पर्पल वाला है ये एक कप है। तो ये हमने आधा भरकर शक्कर का ले लिया है। तो शक्कर भी इसके अंदर डाल लेते हैं। दोनों हमने बराबर मात्रा में लिए हैं। अब इनको एक चम्मच या विस्क की सहायता से हमें इस तरह से लगभग दो से तीन मिनट तक ही इसको अच्छे से मिला लेना है। जैसे आप मिलाएंगे एक दो मिनट में ये इस तरह का हो जाएगा। अब विस्क को हटा देंगे और इस पे हम क्या करेंगे, एक छलनी रखेंगे फ्रेंड्स, और जो हम इसके अंदर मैदा या आटा डालेंगे उसको हमें छान कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इसको गेहूं के आटे से बना रही हूँ। तो मैंने ये एक कप भरकर गेहूं का आटा ले लिया है और आटे के साथ में हम दो से तीन चम्मच इसके अंदर मिक्स कर लेते हैं मैदा। अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आप इसको अकेले गेहूं के आटे से भी बना सकते हो, या फिर अगर सूजी है आपके पास तो एक दो चम्मच आप सूजी भी इसके अंदर डाल सकते हो। लेकिन हम इसको दोनों को मिक्स करके बना रहे हैं। मैदा हमने बिल्कुल कम डाली है, नहीं है तो कोई बात नहीं है, अकेले गेहूं के आटे से भी आप बना सकते हो। अब थोड़ा सा फ्लेवर के लिए हम इसमें डाल देते हैं इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने के बाद में इसको हमें अच्छे से हाथ की सहायता से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे हम बेकिंग पाउडर या सोडा का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिस्किट जो है वो आपके बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होंगे। हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब इसके बाद मैं आपको वो ट्रिक बता रही हूँ फ्रेंड्स कि जो आपके बिस्किट को लंबे समय तक खस्ता रखेगी। तो यहाँ पे इस तरह से डो को बाइंड करने के बाद में हमें इसके अंदर बिल्कुल थोड़ा सा दूध डाल लेना है। चम्मच से नापे तो ये तीन से चार छोटे चम्मच ही दूध है, इससे ज़्यादा दूध नहीं है। अब इसको हमें इस तरीके से हाथ से बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसके अंदर मिला लेना है। ये तुरंत ही इसके अंदर अच्छे से मिल जाता है।
ऐसा करके अगर आप बिस्किट बनाएंगे तो बिस्किट बहुत ही ज़्यादा खस्ता भी बनते हैं और आपको बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है, ना ही ये टूटते हैं ना ही ये नरम होते हैं। तो यहाँ पे हमने एकदम नरम सा डो इसका लगा कर कर लिया है तैयार। अब आगे की तैयारी करते हैं। तो अब इस डो में से हम ऐसे छोटी छोटी इसकी बॉल्स बनाएंगे और बिस्कुट को इस तरह का आकार दे देंगे। आप चाहें तो अपनी पसंद से कैसा भी डिज़ाइन इसके ऊपर बना सकते हो। और आप इनके ऊपर हल्के से क्रैक्स देख रहे हैं ना, तो कोई बात नहीं है, ये आने चाहिए। इससे हमारे बिस्किट जो है बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। आप इसको ज़्यादा मसल कर प्लेन करने की कोशिश ना करें, इसी तरह से आप इसको बनाकर और रखें। तो पहले हम सारे बिस्किट को बनाकर रख लेते हैं, फिर हम इनको सेकेंगे। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट में बिस्किट को रख लिया है और इस प्लेट को आपको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है, तेल या घी से ये ऐसे ही अच्छे से बन जाते हैं। अब इनको सेकने के लिए कढ़ाई में रख देते हैं। तो कढ़ाई में हमने बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालकर और एक स्टैंड रख लिया है ताकि हम स्टैंड के ऊपर इस प्लेट को रख सकें। ऐसा करने से बिस्किट जलते नहीं हैं। तो हम जल्दी से इस पर ढक्कन लगा देंगे और कढ़ाई को हमने 10 मिनट के लिए पहले प्री हीट कर लिया था मीडियम गैस पे और फिर रखे हैं। और साथ में ही हमने यहाँ पे एक साइड तवे पे भी बिस्किट सेकने के लिए रख दिए हैं और इस तरह से हमने इसको रखा है। नीचे एक पुराना तवा है, उसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल दिया है। ऐसा करने से एकदम से हीट जो है तवे पे नहीं लगती है, टेम्परेचर थोड़ा सा मेंटेन हो जाता है, तो बिस्किट जो है जलते नहीं हैं। और तवे पे रखने के बाद ऊपर से लीड लगा दी और फिर हमने इसको पकने दिया है लगभग 8 से 10 मिनट के लिए। और जब हम इनको सीकने के लिए रख देंगे तो गैस का फ्लेम हम लो मीडियम कर देंगे, एकदम कम भी नहीं करना है और एकदम मीडियम भी नहीं करना है, बीच में रखेंगे गैस के फ्लेम को और फिर हम इनको सीकने देंगे। 10 मिनट बाद आप देखेंगे तो ये इस तरह के सीख कर तैयार हो जाते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बिल्कुल अच्छे से सीख गए हैं और थोड़े से फूल भी गए हैं। तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे 1-2 मिनट इसको और पकाना है और फिर गैस का फ्लेम बंद करके इस लीड को ऐसे ही रखे रहने देना है। तवा बहुत ज़्यादा गर्म होता है इसलिए थोड़े से और सीख जाते हैं और साथ में हमने जो प्लेट में रखे थे उनको भी हम चेक कर लेते हैं। तो ये थोड़े से ज़्यादा कच्चे हैं अभी, तो अब हम क्या करेंगे, स्टैंड को हटा देंगे और इसको इस तरीके से रख देंगे क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा गैप है तो ज़्यादा समय लगेगा और कढ़ाई में ये एकदम नीचे भी नहीं रखी जा रही है, तो इसलिए इसको ऐसा रखने के बाद और 5 मिनट और पकाएंगे। 5 मिनट के बाद आप देखेंगे तो ये अच्छे से सीख कर तैयार हो जाएंगे। आप देख रहे होंगे इसके अंदर अच्छा सा कलर आ गया है। और अभी ये गर्म है ना तो बहुत ज़्यादा नरम होते हैं, इसको हम ऐसे ही थोड़ी सी देर छोड़ देंगे और फिर प्लेट को बाहर निकाल कर अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में ही हम बिस्किट को निकालेंगे। अगर आप गरम-गरम निकालेंगे तो ये टूट जाएंगे। ठंडा होने के बाद आप देखेंगे ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता हो जाते हैं और आप इनको लंबे समय तक भी रखते हैं ना तो ये ख़राब नहीं होते हैं, चाहे आप इनको बनाने के बाद में महीना भर तक एंजॉय कीजिए। और खाने में तो बेहद स्वादिष्ट बनते हैं। आप एक बार इस तरीके से बिस्किट बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे उम्मीद है ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। और अगर आपको आज की ये बिस्किट की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।